कोई सब्ज़ी समझ में ना आए तो अगर लौकी की सब्ज़ी खाकर बोर गए हों तो इस तरह से एक recipe है, आप लोग बना कर ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही सुपर टेस्टी, सभी लोग खाएँगे, बहुत अच्छी होती है और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसको बनाते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करें, हम छिलका निकाल लेंगे और छिलका निकाल करके इसको कट कर देंगे। तो काटने के पहले फ्रेंड्स इस जो लौकी है ना, इसको धुल लेना है, धुल करके और इसके बाद इस तरह से बीच बीच में कट मतलब कर देंगे और मोटे मोटे टुकड़ों में इसको हम काट देंगे हैं। तो पूरा अभी हम काट करके आप लोगों को दिखा रहे हैं इस तरह से। तो देखिए हमने पूरी जो लौकी है ना, मोटे पीस में काट लिया है, बिल्कुल भी मोटे मोटे आप लोग काट सकते हैं। और देखिए इसके बाद लेंगे एक कुकर, तो कुकर में इन जो लौकी को कटे हुए हैं उनको हम डाल देंगे। और डालने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक डालने से ये होगा ना, जो लौकी है नीचे से पकड़ेगी नहीं और तुरंत पानी छोड़ देगा। तो इसमें पानी बिल्कुल हम नहीं डालेंगे और थोड़ा सा इस तरह से हम जो कुकर है ना हिला लेंगे, जिससे जो नमक है ना इधर उधर पूरा अच्छे से मिल जाए और लौकी पानी छोड़ दे। इसके बाद लगाएँगे हम कुकर का ढक्कन और ढक्कन लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको हम रखेंगे गैस पे और लगाएँगे तीन से चार सीटी। तो तीन से चार सीटी इसको हम लगा के हम दिखा रहे हैं आप लोगों को। लीजिए तीन से चार सीटी हो गए हैं, हमने लगा लिया है। अब इसके बाद प्रेशर कुकर का जब गैस निकल जाए तब इसको खोलना है और खोल करके हम दिखा रहे हैं आप लोगों को। देखिए जो लौकी है ना बिल्कुल भी नीचे नहीं पकड़ा है, पानी भी नहीं डाला है और एकदम पानी अच्छे से छोड़ दिया है। तो अभी हम चेक कर लेते हैं दबा करके। तो देखिए इस तरह से ये पक गया है। अब पक गया है तो इसे क्या करेंगे, अभी इसे छोड़ देंगे, थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तो जब तक ये हमारी लौकी ठंडी हो रही है तब तक हम ये चीज़ और बना लेते हैं। तो चलते हैं, ये हम रखते हैं कढ़ाई गैस पे और इसके बाद इसमें डालेंगे तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। इसमें डालेंगे एक पिंच हींग, एक तेज़पत्ता और जीरा। और ये जब तड़क जाएँगे तब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। एक प्याज है, इसको हमने बारीक काट लिया है और इस प्याज को हम तेल में सुनहरा भून लेंगे। थोड़ा सा इसको मतलब सॉफ्ट कर लेंगे प्याज को। तो लीजिए हम चलाते हुए एक से दो मिनट ये अच्छे से भून गया है। तो आप लोग खुद देखिए प्याज अच्छे से भुना हुआ है, सॉफ्ट हो गया है। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो फ्रेंड जो ये अदरक लहसुन का पेस्ट हमने डाला है, मैं घर पे ही बनाई हूँ, मैं घर पे ही बना करके रख लेती हूँ। और इसमें साथ डाल दूँगी हरा मिर्चा बारीक, मतलब बीच में चीरा लगा दिया है। और इन सबको हम थोड़ा सा भूनने के बाद जब अच्छे से भून जाएँगे तब इसमें हम डाला डालेंगे टमाटर का पेस्ट। तो टमाटर आप जिस तरह से भी डालना चाहें डाल सकते हैं, मोटे पीस में या तो आप चॉप करके या तो मतलब क्रश करके जैसे भी ये गल जाएगा टमाटर, बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा। तो हमने पेस्ट इसका बना लिया है, इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है, थोड़ी सी डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर तीखापन के लिए, और इसमें डालेंगे सब्जी मसाला, दो चम्मच है। बहुत अच्छा टेस्ट आता है सब्जी मसाले से, आप लोग जो भी सब्जी मसाला यूज़ करते हो उसको डाल सकते हो। इसमें डालेंगे अब नमक, तो जो कि ध्यान रहे नमक हमने लौकी में भी थोड़ा सा डाला है, तो इसी में हिसाब से ही नमक डालेंगे। तो जितना है ये इसी हिसाब से सब्जी के हिसाब से नमक डाल देंगे और इसको हम थोड़ा सा मिला लेंगे। तो मिलाने के बाद अभी इसमें अगर आप लोग चाहें तो मटर डाल सकते हैं और वरना स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैं हरा मटर है इसको मैं डाल दूँगी और डाल करके मिला दूँगी। और मिलाने के बाद क्या करना है, इसको हम अब ढक देंगे। तो ढक करके जो गैस का फ्लेम है हम लो कर देंगे, लो फ्लेम पे इसको हम पकने देंगे। तो इसको ज़्यादा भूनना नहीं पड़ेगा और इसको हम छोड़ देंगे। तो इधर मैं गैस पे उसको छोड़ दिया है। अब इसके बाद क्या करेंगे, जो लौकी है ना ठंडी हो गई है, जब ठंडी हो गई लौकी तो क्या करेंगे, इस जो कोई भी इस तरह से मतलब साफ कपड़ा हो उसमें आप लोग इसको इस तरह से डाल दें। तो ये हमारे मतलब किचन में मैं रखती हूँ ये वाले कपड़े, तो इसको मैं इसी में मैं छान लूँगी। तो बड़ा है कपड़ा, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा साइड में हमने इसमें मतलब जो लौकी है इसको रख करके पानी इसका निकाल लेना है। तो जो पानी है ना उसको आप लोग फेंकिएगा मत, उसको बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो अब इसके बाद जो लौकी का जो पानी निकाल लिए है, अब निकालने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च, कुटी हुई लाल मिर्च है, जीरा डाल देंगे और थोड़े से इसमें नमक डाल देंगे। तो नमक आप लोग ध्यान से ही डालिएगा क्योंकि नमक हमने लौकी में डाला हुआ था। और एक पिंच इसमें हींग भी डाल देंगे। इन सबको डालने के बाद फ्रेंड्स क्या करेंगे, इसको हम अब थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डालेंगे तो अच्छा सा टेस्ट भी आएगा और मतलब टेस्ट अच्छा लगता है, इसलिए इसको डाल दीजिए। वरना आप लोग नहीं डालना चाहे तो स्किप भी कर सकते हो। इसमें हम डालेंगे बेसन, तो बेसन है आधे कटोरी से ऊपर ही हमने डाल दिया है और इसके मिला लेंगे हम। तो लीजिए इसको हमने मिला लिया है बढ़िया से, तो एकदम इसी तरह मिलना चाहिए, अच्छा सा हो गया है ना। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको कोई भी शेप दे सकते हैं, या तो छोटे छोटे गोल बना मतलब गोली की तरह बना लेंगे, या तो आप लोग पेड़े की तरह बना लें, या तो इस तरह से जिस तरह मैं बना रही हूँ उस तरह से बना लें। तो लीजिए इसको मैं बना करके भी दिखा रही हूँ। तो लीजिए देखिए, तो मैंने इस तरह से इसको रोल कर लिया है, बढ़िया से रोल हमारा बन गया है। अब इसको रखते हैं साइड में। अब इधर हम थोड़ा सा चेक कर लेते हैं कि हमारा क्या मतलब जो मसाला है पच पक मतलब अच्छे से पक गया है कि नहीं। तो लीजिए देखिए मसाले अच्छे से पक गए हैं, साइड में तेल निकलने लगा है, बिल्कुल भी हमने नहीं चलाया है इसको। दो मिनट ऐसे जब तक मैंने मतलब जो लौकी का जो मतलब बेसन उसन डाल के तैयार किया था ना, तो तब तक ही हमको पकने दिए हैं। तो अच्छे से पक भी गया है। अब इसके बाद क्या करेंगे, जो लौकी का पानी है और जो मतलब हम टमाटर पीसे थे उसका पानी है, सारा पानी एक ही मिला करके इसमें डाल देंगे। और डालने के बाद इसमें डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाला डाल करके मिला लेंगे इसको। अब मिलाते मिलाने से ही आप लोग थोड़ा सा गैस का फ्लेम हाई कर दीजिएगा। हाई करने के बाद इसमें उबाल आ जाएगा। तो अच्छे से जब उबाल आ जाए तब क्या करेंगे, जो हमने बेसन का रोल बना के रखा हुआ है उस रोल को इसमें हम डालते जाएँगे इस तरह से। और गैस का फ्लेम अभी हाई नहीं करें, मतलब लो नहीं करना है। लो करेंगे तो हो सकता है थोड़ा सा टूट जाए, इसलिए हाई फ्लेम पे तुरंत डालते जाएँगे। और इसको हम जब पूरा डाल देंगे तब इसके बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको ढक देंगे। और ढक करके इसको हम पाँच से छः मिनट इसको हम पकाएँगे। पाँच से छः मिनट को छोड़ देते हैं। तो लीजिए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, अब आप लोग को दिखाते हैं। तो देखिए ये हमारे जो बेसन और लौकी है अच्छे से देखिए कितना ऊपर हो गया है, दिख रहा है और एकदम ही पक गया है। पक जा, जब पक जाएगा ना तो ये ऊपर उठ जाएगा। तो देखिए अच्छे से पक गया। मैंने पाँच से छः मिनट इसको से पका लिया बढ़िया से। और पकाने के बाद देखिए हमारी सुपर टेस्टी लौकी की सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है। तो आप लोगों को हमारी recipe कैसी लगती है फ्रेंड्स, आप लोग हमारी recipe कहाँ से देखते हो, जहाँ से भी देखते हो वहाँ का आप लोग नाम बताएँ, मुझे पता होना चाहिए कि आप लोग कहाँ कहाँ से हमारी recipe देखते हो, हमारी वीडियो कहाँ कहाँ तक जाती है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली recipe के साथ, तब।